अस्सलाम वालाईकूम इस वीडियो में हम बाला खातुन की कौरिश उस्मान एपिसोड 133 में शानदार वापसी पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह बाला के फ्रेंज ने कौरिश टीम पर दबाऊ डाला कि बाला खातुन का किदार कौरिश के सीजन फाइट में एक बार फिर से मजबूत दिखाया जाए वीडियो को शुरू करने से पहले आप से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि इस टाइम हमें आपके सपोर्ट की सबसे ज़ादा जरूरत है जैसा कि हम सब जानते हैं कि कौरिश के सीजन के इकिदाई दोने एपिसोड में बाला खातुन दिवार और कमजोर नजर आई है और एपिसोड 132 का वो सीन जिसमें बाला खातुन सूपी दर्वेश यूनस एमरे से बाहर मिली और यूनस एमरे के वो अलफास कि शेख एदाबाली की बेटी को कौन नहीं जान था बाला खातुन की मुकमल शक्सियत को बयान कर रहे हैं और हम सब जानते हैं कि बालजयाने रूम की सरबना खातुन बाला खातुन तारीख में कितनी एमियत की हामिल है और अगर हम ये कहें कि शेख एदाबाली की बेटी बाला खातुन के बगेर तारीख ना मुकमल है तो गलत नहीं होगा यूनस एमरे से मुलाकात के बाद उनकी रोहानी बातों को सुन कर बाला खातुन को रोहानी सकून हासिल हुआ है और अब एक बार पूर से बाला खातुन उस्मानी महल में अपनी पुरानी शान और शौकत के साथ वापती आ रही है और एपिसोड 133 में बाला के फैन्स को इसमान बे और बाला खातुन का पसंदीदा सीन यानि एक साथ पुरसवारी का सीन भी दिखाया जाएगा ये सीन उस बाल कपल्स के फैन्स का सबसे पसंदीदा सीन है कोर्रिश के सीजन 5 के शुरू होते ही बाला खातुन के फैंस ने मुक्तलिफ शोशल मीडिया प्लैटफॉर्म्स पर बाला खातुन के हाक में मुक्तलिफ हैश्टेक को ट्रेंड्स बनाए रखा एस्टेक बाला खातुन एदिल सेनेरियो जिसका मतलब है बाला खातुन के सेनेरियो के साथ इंसाफ किया जाए और अब कॉर्लिश टीम ने बाला के फैंस की सुन ली है लेकिन यहां हम कॉर्लिश टीम से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो हमें सीजन वन और सीजन प्री वाली पाला खातुन दिखाएं जो सिर्फ महल के अंदूनी मामलात तक ही मैदूद रहे और उस्मान बे के साथ जंगों में उनके तारीकी अलप्स को ही लड़ते हुए दिखाया जाए